हेलो स्टूडेंट, तो कैसे हो आप सब। राज, आज हम बात करेंगे राजस्थान में bsc nursing entrance exam के बारे में। काफ़ी स्टूडेंटों का डाउट था कि सर राजस्थान में bsc nursing entrance exam के बारे में बताइए किस प्रकार क्या होगा। तो स्टूडेंट चलिए बात करते हैं आज R U H S B S C nursing 2021 के बारे में। पूरे डाउट आपके क्लियर होंगे कि कब एग्जाम होगा, एग्जाम का क्या सिलेबस है और क्या क्राइटेरिया है। तो इसी के साथ कर दो चैनल को सब्सक्राइब, बढ़ते हैं आगे, ऐसे वीडियो में आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। सबसे बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं कि सर इसका एलिजिबिलिटी क्या है, सिलेबस क्या है और फॉर्म डेट क्या है। तो ये आप देख सकते हो सामने, हम राजस्थान में bsc nursing की बात कर रहे हैं। सबसे पहले देख लेते हैं इन्फॉर्मेशन, इसे डाउनलोड कर लेते हैं क्या है ये, ये नोटिफिकेशन है, डाउनलोड हो रहा है। तो चलिए ये अप, अपना हमारा नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड हो चुका है Rajasthan university of health science, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है admission to BSc nursing fourth year two thousand twenty twenty, यानी ये प्रीवियस ईयर का है इस नोटिफिकेशन। इससे आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन सी एलिजिबिलिटी है और सिलेबस क्या है और फॉर्म डेट कब निकलेगी और एग्ज़ाम डेट कब है। यहाँ तक कि ये भी बताऊं कि आपके एडमिट कार्ड किस प्रकार निकलते हैं और किस प्रकार का होता है। पूरा सॉल्यूशन इस वीडियो में होगा स्टूडेंट, तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिए ताकि आपके पूरे डाउट क्लियर हो सके। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। ये देखिए फॉर्म भरने से संबंधित कुछ नियम दिए हुए हैं। अब ये देखिए आपको यहाँ पर कुछ दे रखा है, पिछले साल का है। पिछले साल देखिए स्टूडेंट फॉर्म है वो, ये देखिए स्टूडेंट कब स्टार्ट हुए थे आप देख सकते हो 14 अक्टूबर, आप देख सकते हो वेडनेसडे को फॉर्म है वो स्टार्ट हुए थे और अंतिम डेट थी ग्यारह, अंतिम डेट थी तेरह नवंबर। तो एक महीने एक महीना आपको फॉर्म का मिलेगा, ये यहाँ से पता चलता है स्टूडेंट, क्योंकि पिछली बार अक्टूबर में फॉर्म निकले थे 14 अक्टूबर और अंतिम डेट थी तेरह ग्यारह दो हज़ार बीस। तो स्टूडेंट आपको वन महीना फॉर्म फिलिंग का मिलेगा। अब आगे देखते हैं स्टूडेंट, अभी इसके इसमें एग्ज़ाम डेट का टाइम नहीं दिया, तो आपको सबसे पहले हम बताते हैं आपके फॉर्म कब निकलेंगे। काफ़ी स्टूडेंटों का डाउट कि सर हमारे फॉर्म कब निकलेंगे, तो देखिए आपके फॉर्म है वो लगभग सितंबर में आपके फॉर्म की एक्सपेक्ट डेट है, क्योंकि पिछली बार तो कोरोना वायरस था इसके कारण लेट हो गए थे, लेकिन सितंबर लास्ट तक आपके फॉर्म निकल सकते हैं और अक्टूबर में लगभग आपकी एग्ज़ाम हो सकती है स्टूडेंट। और जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा आपको तुरंत इस इसी चैनल पर मिल जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म फीस की बात करते हैं। काफ़ी स्टूडेंट पूछते हैं कि सर एप्लीकेशन फॉर्म फीस कितनी होगी, क्या क्या होगा। तो चलिए हम एप्लीकेशन फॉर्म फीस के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है एप्लीकेशन के आपको दिख रहा होगा पंद्रह सौ रुपये होंगे स्टूडेंट एप्लीकेशन पे। जो ओबीसी और जनरल के स्टूडेंट है उनके लिए पंद्रह सौ रुपये चार्ज होगा। और जो यह देख रहे हैं साढ़े सात सौ रुपये एस सी एस टी और पी एच कैटेगरी के, एस सी एस टी और पी एच कैटेगरी के साढ़े सात सौ रुपये आपको पे करने होंगे। बाकी जनरल ओबीसी को पंद्रह सौ रुपये। आगे बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं स्टूडेंट। इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं तो इसमें आपको एज होनी चाहिए सत्रह ईयर्स, आपकी सत्रह ईयर्स एज होनी चाहिए और लगभग अट्ठाईस ईयर तक आप इसे भर सकते हो। जबकि जबकि फीमेल फीमेल है वो पच्चीस ईयर्स ये भर सकती है। और बिफोर ये पिछले साल का है तो आपको एज इसमें सत्रह वर्ष आपकी एज होनी चाहिए, वो इसको फॉर्म फिल कर सकता है। अब आगे बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर लिखा हुआ है साइंस मेडिकल ग्रुप, यानी कि आपके बायोलॉजी होनी चाहिए, वही इसको फॉर्म फिल को कर सकता है। ट्वेल्थ में आपके बायोलॉजी होनी चाहिए। बायोलॉजी के साथ साथ आपको चालीस फोर्टी परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए प्रत्येक सब्जेक्ट में, फोर्टी फाइव। और फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, इसमें तीन सब्जेक्ट इसमें पूछे जाएंगे। अब आगे बात करें रिजर्वेशन तो वैसे ही मिलेगा स्टूडेंट एस सी एस टी को है वो यहाँ पर पूरा दे रखा है। चलिए आगे बात करते हैं। ये कुछ नोटिफिकेशन दे रखा है, ये दे रखा है। फीस स्ट्रक्चर की आपको बात करें तो फीस स्ट्रक्चर है वो टॉप गवर्नमेंट कॉलेज है, जैसे एसएमएस मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में, एसएमएस में सब कुछ फ्री होता है, लेकिन जो गवर्नमेंट कॉलेज है उसमें फिफ्टी थाउजेंड आपके पैसे लगते हैं एसएमएस को छोड़कर अन्य में, यह आपको मैंने पहले ही बताया था। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं सबसे मेन मुद्दा एडमिशन प्रोड्यूसर, यानी किस प्रकार आपका एग्जाम होगा। ये देखिए, सबसे पहले आपको इम्पोर्टेंट आपकी ऑनलाइन एग्जाम होगी, ये आपको ध्यान में रखना है, यानी कि कंप्यूटर पर, इससे आपका समय बचे, इससे आपका समय बचेगा। अब नीचे देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। There shall be two hours paper, यानी कि दो घंटे का आपको इसमें समय मिलेगा और सौ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके यहाँ आएंगे, यानी कि सौ क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे। नीचे दे रखा है बायोलॉजी में थर्टी फोर क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, फिजिक्स में थर्टी थ्री और केमिस्ट्री में थर्टी थ्री क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और इसमें आपको एक जो है आपका बेनिफिट होगा स्टूडेंट, वो बेनिफिट आपका क्या है मैं यहाँ बता देता हूँ। इसमें कोई इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, इस यानी इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आपको पूरे क्वेश्चन करके आने हैं स्टूडेंट। यहाँ आप देख सकते हो there will be not provision of negative marking, ये आपके लिए प्लस पॉइंट है स्टूडेंट। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पर कुछ नोटिफिकेशन दे रखा है, काउंसलिंग के बारे में ये यहाँ पर दे रखा है स्टूडेंट। काउंसलिंग के आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप बस आपको channel subscribe bell icon press रखना है, सबकी जानकारी आपको इसी पर मिलेंगी, किस प्रकार काउंसलिंग होगी, क्या क्या होगा, कब फॉर्म निकलेंगे। तो स्टूडेंट आपने देख लिया किस पर हमने बात कर ली कि फॉर्म डेट कब आएगी और एग्जाम डेट कब है। अब एलिजिबिलिटी की हमने बात कर ली, अब आगे बात करते हैं स्टूडेंट इंट्रैक्शन। अब सिलेबस की बात करते हैं। कुछ स्टूडेंट बोलते हैं कि सर सिलेबस बताओ हमें, पूरा syllabus one by one topic किस प्रकार आते हैं। तो चलिए सिलेबस पर देखते हैं कौन सा सिलेबस आता इसका आता है। डाउनलोड कर लेते हैं यहाँ पर सिलेबस, ये डाउनलोड हो रहा है। ये देखिए स्टूडेंट हमने सिलेबस डाउनलोड कर लिया है। ये देखिए सिलेबस में आपको फिजिक्स में आपको दे दस इकाई आपको दे रखी है। स्थिर वैद्युत की, धारा विद्युत की, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, चुंबक एवं चुंबकीय पदार्थों के गुण, विद्युत चुंबकीय प्रेरण, प्रकाशिकी, प्रकाश विद्युत प्रभाव, द्रव्य तरंगे, परमाणु नाभिकीय इलेक्ट्रॉनिकी और विद्युत चुंबकीय तरंगे सम, यानी कि ये दस इकाई आपको दे रखी है फिजिक्स में। आपको ये दस इकाई ट्वेल्थ में पढ़नी है स्टूडेंट। आपको ये अंक दे रखे हो, इसके हिसाब से आपको तैयारी करनी है। आपकी ये ट्वेल्थ की फिजिक्स है, आपको इसको अच्छी तरह से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है वो याद कर लेने हैं। ये देखिए स्टूडेंट, इसके अंतर्गत आपको किस कौन कौन से टॉपिक है ये पूरा विवरण दिया हुआ है। ये सिलेबस में डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से। अब आगे देखते हैं, ये आ गया रसायन विज्ञान। अब रसायन विज्ञान में सत्रह आपको चैप्टर दिए हुए हैं, कौन कौन से हैं आप देख ले, सत्रह चैप्टर यहाँ पर। अंतिम चैप्टर है दैनिक जीवन में रसायन, ये ट्वेल्थ का है स्टूडेंट। आप देख सकते हो ठोस अवस्था, विलयन, विद्युत, आपने ये ट्वेल्थ में अच्छी तरह से पढ़ा होगा और ये आपके bsc nursing entrance exam में पूछा जाएगा ये सत्रह टॉपिक स्टूडेंट। अच्छी तरह से इसमें जितने भी मल्टीपल चॉइस है ना वो सब याद कर लेना स्टूडेंट। अब आगे बात करते हैं, इसमें जो एक चैप्टर है उसके अंदर कौन कौन से टॉपिक है ये सारे दे रखे हैं यहाँ। आगे बात कर लेते हैं बायोलॉजी की। इसके बाद ये आ गई आपकी बायोलॉजी। बायोलॉजी में दो है, एक तो वनस्पति विज्ञान और दूसरी है मानव। अब देख सकते हैं यहाँ वनस्पति विज्ञान फर्स्ट है, आप देख सकते हो प्लांट फिजियोलॉजी। वनस्पति विज्ञान में आप देख सकते हो ट्वेल्थ की वन जो बारहवीं बायोलॉजी है वो आपको रट लेनी है, यानी कि आवृतबीजी पादपों, ये फर्स्ट चैप्टर था ना आपका, तो आपको पूरी ये रट लेनी है, आपको किस प्रकार आएगा क्या आएगा स्टूडेंट। ये देख सकते हो आप, ये थोड़ा नीचे हो गया। पादप कार्य की और मानव कार्य में आपके देख देख सकते हो आपका अध्यावरणी तंत्र है, पाचन तंत्र है, मानव में श्वसन, रक्त परिसंचरण तंत्र है, उत्सर्जन, ये जितने भी टॉपिक है इनमें अधिकतम क्वेश्चन पूछने के आपके संभावना है स्टूडेंट, इसको रट लेना पूरा को। ये देखिए मानव आनुवंशिकी, जेनेटिक्स है, ये सारे टॉपिक है। ये सिलेबस हो गया आपका, यानी कि आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ अब ये तो ट्वेल्थ का हो गया, लेकिन आपको ट्वेल्थ में ज़्यादा ध्यान देना है, यानी कि 85 प्रतिशत है वो ट्वेल्थ से आएगा और जबकि बाकी पंद्रह प्रतिशत है वो इलेवेंथ से आएगा। तो आपको ट्वेल्थ पर ज़्यादा ध्यान देना है, फिर इलेवेंथ पर ध्यान देना है। यदि ट्वेल्थ का पूरा क्लियर हो तो ही इलेवेंथ पढ़ना, वरना ट्वेल्थ आपको क्लियर करना है। यदि आप कमेंट करोगे तो मैं आपको इसकी तैयारी करवा दूंगा, एन सी ई आर टी से आपको इसकी तैयारी कराऊंगा। और कुछ स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर मॉडल पेपर के प्रीवियस ईयर पेपर है वो सॉल्यूशन कराओ, तो अगले वीडियो में प्रीवियस ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी का पेपर सॉल्यूशन कराऊंगा, वो मत भूलना, जिससे आपको पता चल जाए किस प्रकार पेपर आया और कैसा होता है स्टूडेंट। उम्मीद है आपके पूरे डाउट है वो क्लियर हुए होंगे। और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करें, जैसे फॉर्म की डेट आएगी आपको पूरा विवरण इसी चैनल पर मिल जाएगा। धन्यवाद स्टूडेंट, आज के लिए इतना ही।